Hey you guys welcome back to my channel hashtag Neetu Shri Happy New Year to all of you कैसे हैं आप सब अब तो विंटर अच्छे से स्टार्ट हो चुके हैं बहुत ठंड है आज और मैं बहुत दिन के बाद फिर से आज बैटी हूं वीडियो बनाने तो आज का वीडियो का टॉपिक होने वाला है बलश जैसे कि आप लोग जानते ही है आज कल बहुत जादा बलश ट्रेंड में चल रहा है लाइक पिंकी पिंकी से चीट अच्छे लगते हैं बहुत जादा लोग यूस कर रहे हैं बलश लाइक टेंड बलश क्रीम बलश बहुत जादा ट्रेंड में है आज कल तो उसी पर ये वीड यह बेसिकली यह वीडियो है कंपैरेजन का वीडियो तो रिसेंटली मैंने एक बहुत ही ज्यादा हाइप ब्लश वाय किया अभी नाइका पिंग फ्राइडे सेल से जो की लास्ट मन्त आई थी तो वह काफी महंगा ब्लश है आप सभी जानते होंगे उसके बारे में पिक्सी ऑन दे ग्लो ब्लश तो मैं आज इस पर ही बात करने वाली हूं क्या यह वर्थ है क्या यह इतना महंगा ब्लश लेना ठीक है या नहीं है ले तो लिया क्योंकि मैंने बहुत दिन से सोच रखा थे मैं इसको ले लूँ और अभी डिसकाउंट पे मिल रहा था इतिंग क कि तू थाउजन के आराउंड है लेकिन हमें यह स्टाइम डिसकाउंट पे 15-1400 का मिल रहा था तो मैंने सुचा मैं एक ट्राय मदा मैं ले लूँ क्योंकि मैं बहुत दिन से सोच रहे लेने के लिए काफी लोग इसके बारे में बात इक परते थे तो मैंने जब ले लिया तो उस दिन तो मैं बहुत खुश थी कि मैंने जब अपने औरी मेरा मेक अप था फेस पर और मैंने इस पर अपलाई किया तो काफी अच्छा देख रहा था लेकिन बाद में मैं इससे डिसपोइंटे रूल एक मुझे नहीं पसंद आया इतना महंगा ब्लश और बिल्कुल आपके चीट्स पर रहते हैं और यह तो बिल्कुल भी नहीं रहता अगर आप इसको लोग है तो आपको बार बर रीटच करना ही पड़ेगा हरेकाद घंटे पर इतना कम यह रहता है और इतना महंगा है उस हिसाफ से मुझे थोड़ा सा मतलब यह लगा कि यार इतने में तो यह प्रकेजिंग भी नहीं पसंदें फर्स जई मैंने जैसे इसको खोला और मेरा ब्लश उपर से खराब हो गया था यह इस तरह से निकलता है तो इसका ना मैंने लिया है इसमें मेरा शेड़ फ्लेवर आइटिंक हाँ फ्लेवर है मेरा शेड और यह इस तरह से अपलाई कर दिया जाते हैं चीक पे तो एक तो इसका यह आप देख सकते हो बहुत लाइट शेड़ है वो भी चलो ठीक है कोई बात नहीं विंटर में ग्लोई लगेगा लेकिन यह ग्लोई भी ना बहुत देर तक नहीं रहता है मैंने इसको यूज करके देखा तब मैंने यह वीडियो बनाया है मतलब मैं एक महीने से लगभाग यूज कर रही हूं तो मैं इसको जब लगाती हूं तो मुझे थोड़ी का घंटे के बाद अपने लगता है चीक पे बलाश हाई नहीं हलकी सी रहती बहुत लाइट सी श जाता है थोड़ी देर में बहुत ही कम जैसे और और सारे ब्लश जो है उनकी टेंट रह जाती है थोड़ी थोड़ी सी इसकी तो टेंट भी नहीं रहती है तो मुझे यह नहीं अच्छा लगा अगर आप लेने ही चाहते हो ब्लश तो आप इतने महेंगे में क्यों इंवेस् ले सकते हो लोंग लास्टिंग यह तो मुझे बिल्कुल भी नहीं लगा दिस नॉट वर्थ मेरे अकॉर्डिंग मुझे नहीं लगा इसमें मेरे पैसे बरबाद गये हैं मैंने अच्छे खासी अपनी पॉकेट खाली किया इसको लेने के लिए बिग होल मैंने बनाया अपन तो यह बहुत अच्छा लगते हैं लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है थोरी देर के बाद इस गाय भी हो जाता है इसकी ना कोई चमक रह जाती है ना शाइन रह जाती है ना ब्लश का कलर रह जाता है तो मुझे यह नहीं अच्छा लगा अब अगर आप इसको छोड़के और इत अच्छा लगाओ उसके बाद यह काफी देर तकार के फेस पर रहता है एं अच्छे से ब्लेंड भी हो जाता है इसमें बहुत सारे शेड्स मिल जाते हैं यह अगर मूव भी हो जाएगा तो इसका कोई ना कोई तेंट रह जाता है देखिए मैंने कितने अच्छे से इसको र ने जाता है तो फिर उसके बाद मेरे पास आते हैं यह इस एक है मेरे पास स्वीज ब्यूटी का क्रीम एंड तिंट दूसरा है मेरे पास अर्ध रिद्यम का टिंट लिपी यह वाला भी आप एजा टेंट अपने चीक पर यूज कर सकते हो और क्रीम एंड टेंट यह तो करी जाता है फिर इनके ब्लशे भी लॉंच हो चुके हैं क्रीम ब्लशे जो की काफी अच्छे है और दृद्यम का यह टिंट है सिक्स फिप्टी का लेकिन इससे फिर भी बहुत कम रेंज में हैं और इसके इसमें भी कुछ डिसकाउंस मिल जाते हैं एक और बहुत अच्छा ब् ले लो और इतने अच्छे सी इसको ब्लेंड करके आप लगा सकते हो दोनों तरफ आप स्वांज की हैं और यह कहीं भी मूब नहीं होता है तो इसकी भी लास्टिंग पावर बहुत अच्छी है जो प्लावर ब्यूटी का है और यह तो मुझे बहुत पसंद है मेरा शेड है इसमें, Melon, very nice blush, वेरी नाइस ब्लश, वेरी नाइस ब्लश, वेरी नाइस ब्लश, वेरी नाइस ब्लश, ये भी ट्यूब फॉर्म में आता है, इसको भी लगाने के बाद अच्छे से से पह जाता है, और ये फुल दे आपके चीक्स पर रहता है, बिल्कुल भी मूव नहीं हो होता है, और बहुत देर तक ये रहता है, इसमें भी बहुत सारे शेड्स अवलेबल हैं, आपको जो लेना हो आप ले सकते हो, ये भी एक बड़ सेट होने के बाद बिल्कुल भी गायब नहीं होता है, इसके कंपैरेजन में, ये तो बिल्कुल गायब हो जाता है, एक और मे आपके फेस पे रहता है, मैं इसको जाहतर, मैं इसी को यूज करती हूं अपने डेली रूटीन में भी, बहुत अच्छे लगते हैं, मुझे पसंद भी बहुत जाद है, और इसको भी अगर आप एक बार लगा लो, मेरा शेड है, इसमें, I don't know what is the shade, I will definitely mention it, और ये भी जब एक बार सेट हो जाता है, फिर ये कहीं मूव नहीं होता है, ये इस तरीके का डाक शेर है, लेकिन ब्लेंड होने के बाद बहुत अच्छा आजाता है, अभी तो ये बहुत बहुत जादा ले लिया है, और ये ब्लेंड हो के बहुत सुन्दर लगता है, जो डाक स्किन टोन वाले पीपल हैं उनके बहुत अच्छा जाता है और यह एक बड़ सेट होने के बाद कहीं मूव नहीं होता है तो इतने सारे मार्केट में अच्छे अच्छे ब्लुश हैं तो क्यों हम यह इतना महंगा वाला खरीदें और मैंने तो खरीद लिए और मेरे पैसे वेस्ट हो मुझे मेकप से बहुत प्यार है मुझे सब चीज़े अच्छी लगती है लेकिन यार इतना महंगा और इतना ज्यादा लोग इसके लिए क्यों बात करते हैं इसमें क्या ऐसा सब को दिखा ना तो यह कोई आपको शाइन देता है लॉंग लास्टिंग भी नहीं है एक गंट तो यह आज मैं बस इतना ही बताना चाहती थी आपको कि यह ब्लश मुझे नहीं अच्छा लगा और इसकी जगह पे आप कौन-कौन से ब्लश ले सकते हो तो यह गाइस इतना ही था आज मेरे पास चोटू सा यह वीडियो मेंने बनाया था क्योंकि मुझे ब्लश नहीं पसं जो गाइस इतना है चलती हूं मैं अंतिल नहीं नेक्स वीडियो कंग वाई भाई लव यू आपी नू एर